चलिए इस वीडियो में हम लोग इंग्लिश भी कर लेते हैं। तो काफ़ी स्टूडेंट कह रहे हैं कि इंग्लिश कराइए, इंग्लिश कराइए, तो चलिए इंग्लिश की भी अब शुरुआत कर देते हैं। वैसे तो प्रीवियस वीडियो है, लेकिन काफ़ी स्टूडेंट तो देख चुके हैं ना, तो न्यू वीडियो चाहिए, और नहीं देखे हैं तो वो आपको ज़रूर देखना ही चाहिए और देखेंगे भी। देखिए वर्ड एंटोनिम्स देखेंगे हम लोग। पहले ये देखिए वर्ड दिया गया है, एंटोनिम्स। एंटोनिम्स का मतलब क्या होता है? अपोजिट वर्ड आपको बताना है कि अपोजिट उल्टा वर्ड कौन सा है। विलोम जिसको कहते हैं, विलोम शब्द आपको बताना है। ये सब विलोम शब्द आपको बताना, क्वेश्चन पूछा जाता है, एंटोनिम्स पूछा जाता है और सिनोनिम्स भी पूछा जाता है क्वेश्चन। तो सिनोनिम्स भी बताना है और एंटोनिम्स भी बताना है। तो ये देखिए सिनोनिम्स मीन्स होता है समानार्थक, जो समान शब्द होते हैं, और एंटोनिम्स मीन्स होता है अपोजिट, विलोम शब्द आपको बताना है। तो हम लोग इसमें एंटोनिम्स देख लेंगे और ये वर्ड दिया है, और फिर लास्ट में कुछ क्वेश्चन भी कर लेंगे। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। अगर आपको बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम देना है, बीएससी नर्सिंग का, तो आपका इंग्लिश क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन आएंगे, और अदर स्टेट में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो अदर स्टेट वाले स्टूडेंट भी देखें। और अटल बिहारी वाजपेयी जो यूपी में आपका होता है, तो वहाँ से आपके इंग्लिश से ट्वेंटी क्वेश्चन आते हैं और जनरल नॉलेज से भी ट्वेंटी क्वेश्चन, दोनों मिला के चालीस क्वेश्चन आते हैं। तो हम लोग ट्वेंटी क्वेश्चन के लिए ये देखिए, चलिए हम लोग शुरू करते हैं। काफ़ी स्टूडेंट वीडियो को लाइक कर दें, अभी तक नहीं किए होंगे, अभी तक लास्ट तक नहीं करते हैं, ऐसे देख के निकल जाते हैं, नहीं करना है ऐसे। एबिलिटी देख लीजिए, एबिलिटी का जो एंटोनिम्स होता है, अपोजिट वर्ड होता है, वो इनएबिलिटी है। तो एबिलिटी क्षमता, इनएबिलिटी जो क्षमता ना हो। नेक्स्ट में देखिए, ये देखिए एबेंडन, ये देखिए एबेंडन। एबेंडन का मतलब क्या होता है? पहले देखिए, अगर एंटोनिम्स में आपको क्वेश्चन सही करना है ना, तो आपको अगर वर्ड का, वर्ड का मीनिंग पता चल गया तो आप क्वेश्चन सही करने का ये समझिए पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। तो यही चीज़ मेन होता है कि आप पहले उसका क्या, पहले उसकी मीनिंग समझिए। एबंडेंट का क्या होता है? रिटेन। एबंडेंट मीन्स उसको अलग करना, और रिटेन, रिटेन मीन्स एकदम साथ मिलाना। नेक्स्ट में एब्यूज, किसी को एब्यूज करना, अलग करना, और उसका होता है P R A I S E, praise होता है। नेक्स्ट में देखिए, नेक्स्ट में एबव। एबव मीन्स क्या होता है? ऊपर होता है। बिलो मीन्स नीचे होता है। बीनीथ मीन्स, बीनीथ माने नीचे, दोनों नीचे होता है। नेक्स्ट में देखिए अब्सेंट। अब्सेंट का उल्टा क्या होता है? प्रेजेंट होना, उपस्थित होना। ये देखिए एब्सर्ड। एब्सर्ड का मीन्स क्या होता है? जैसे कहते नहीं है कि एब्सर्ड हो गया कोई पर्सन, एब्सर्ड का मतलब होता है बेतुका हो जाना, बेतुका, बेतुका हो जाना, या फिर विवेकहीन हो जाना, विवेकहीन भी होता है उसी का, विवेकहीन हो जाना, उसका विवेकहीन होता है, रिलेवेंट होता है। तो ये हो गया। नेक्स्ट में देखिए एक्सेप्ट। एक्सेप्ट मीन्स स्वीकार करना, तो स्वीकार करना का क्या हो जाएगा? रिजेक्ट, मतलब अस्वीकार करना। एडवांस देखिए, एडवांस का क्या हो जाएगा? रिट्रीट हो जाएगा। नेक्स्ट में देखिए एलाइव। एलाइव का मीन्स जिंदा, जिंदा रहना, जिंदा का उल्टा क्या रहना हो जाएगा? डेड मीन्स मरना।
एडवर्सिटी, देखिए एडवर्सिटी भी यहीं पे दिया गया है। एडवर्सिटी मीन्स क्या होता है, कोई आपदा आ जाए, कोई आपदा, आपदा आ जाए, फिर या आपदा आ जाए या दुर्भाग्य उसको बोल सकते हैं, दुर्भाग्य भी बोला जाता है। तो एक मीनिंग के काफ़ी मीनिंग भी होते हैं ना, तो ये चीज़ हो जाएगा दुर्भाग्य, आधा का यहाँ पे रहता है दुर्भाग्य में, तो एडवर्सिटी उसका क्या हो जाएगा, प्रॉस्पेरिट हो जाएगा। नेक्स्ट में देखिए एक्टिव, एक्टिव का क्या होता है, पैसिव होता है, ये तो हो ही जाएगा। एडवांटेज का क्या होता है, डिसएडवांटेज होता है। नेक्स्ट में देखिए एंजल, एंजल का क्या होता है, एंजल का देखिए डेविल होता है, ये भी काफ़ी बार पूछा जाता है कि एंजल का क्या होता है। एंजल कहते नहीं है, एंजल आज मेरे सपनों में एंजल आई थी, परी आई थी, मतलब परी का क्या होता है, देवदूत जिसको बोलते हैं, देव, देवदूत, देवदूत भी बोला जाता है। नेक्स्ट में देखिए, नेक्स्ट में ये देखिए एफर्मेटिव एक है, एक है एफर्मेटिव। एफर्मेटिव का क्या है, जो विलोम शब्द है, अपोजिट शब्द है, अपोजिट शब्द क्या होता है, निगेटिव। एफर्मेटिव मीन्स होता क्या है, स्वीकारात्मक, सकारात्मक, यही सब होते हैं। जैसे सकारात्मक होता है, सकारात्मक ये होता है सकारात्मक, क्या मीन्स होता है, एफर्मेटिव मीन्स निगेटिव हो जाता है इसका एंटोनिम्स। एग्री, एग्री का क्या हो जाएगा, डिसएग्री, ये भी एकदम इम्पॉर्टेंट है। एग्री का डिसएग्री, एग्री मीन्स क्या होता है, सहमत, सहमत, सहमत होना, और डिसएग्री मीन्स असहमत होना। कहते नहीं सहमत हो गया, मैं उनसे बोला था चलने के लिए कहीं पे, वो सहमत हो गए हैं, चलेंगे। नेक्स्ट में ऑलवेज मीन्स हमेशा, नेवर मीन्स कभी नहीं, ऑल मीन्स हमेशा, नन मीन्स नहीं। तो ये आप देख लीजिएगा अच्छे से, ये सब क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं क्योंकि एंटोनिम्स क्वेश्चन दो चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अपीयर, अपीयर का वैनिश हो जाएगा, अपीयर का क्या हो जाएगा, वैनिश हो जाएगा। अटैक करना, अटैक किसी के ऊपर कर रहे हो तो प्रोटेक्ट करेगा, उसका उल्टा हो जाएगा। एनालिसिस का सिंथेसिस हो जाएगा। नेक्स्ट में देखिए अपॉइंट का मतलब क्या हो जाएगा, डिसमिस हो जाएगा। अगर अपॉइंट कर रहे हो तो वो क्या हो जाएगा, डिसमिस हो जाएगा। आर्म का क्या हो जाएगा, डिसआर्म हो जाएगा। नेक्स्ट में अराइवल का क्या हो जाएगा, डिपार्चर हो जाएगी। ट्रेन कहते नहीं है, ट्रेन अराइवल हो जाती है, जब पहुंचती है उसको अराइवल कहते हैं, जब वो छूटती है वहाँ से ट्रेन तो उसको डिपार्चर बोलते हैं। तो अराइवल का उल्टा क्या हो जाएगा, डिपार्चर। आर्टिफिशियल का उल्टा क्या हो जाएगा, आर्टिफिशियल, नेचुरल उसका हो जाएगा। एंग्री का क्या हो जाएगा, प्लीज्ड हो जाएगा, प्लीज्ड हो जाएगा। एसेंट का क्या हो जाएगा, एसेंट मीन्स क्या होता है, कहते नहीं है एसेंट है, एंशियंट है, एंशियंट एसेंट उसी को बोलते हैं। एसेंट और एंशियंट दोनों एकदम सेम ही है। एसेंट कहते हैं जैसे पुराने पूर्वज जो होते हैं, डिसेंट कहते हैं जो अभी हैं बच्चे, जो चाइल्ड हैं, संतान हैं, उसको डिसेंट बोल देते हैं। तो एसेंट का डिसेंट हो जाएगा। ये देखिए बिटर, बिटर मीन्स कड़वा होता है और स्वीट मीन्स मीठा होता है। ब्लंट मीन्स क्या होता है, धारीदार, मतलब ऐसे हो जाए, और एकदम शार्प मीन्स एकदम नुकीला होता है। तो ब्लंट और शार्प। नेक्स्ट देखिए ब्लेम देख लीजिए, ब्लेम, ब्लेम क्या होता है? ब्लेम कहते नहीं, निंदा करना, निंदा कर देते हैं या फिर दोष लगा देते हैं किसी का, तो उसका होता है अपलाउड होता है, ये देखिएगा। नेक्स्ट ब्लेसिंग, ब्लेसिंग का देख लीजिए। ब्लेसिंग क्या होता है? आशीर्वाद कहते नहीं है, आशीर्वाद मिल गया है, आशीर्वाद, आशीर्वाद, आशीर्वाद हो गया। ब्लेसिंग उसका कहते हैं कर्स हो गया। नेक्स्ट बोल्ड, बोल्ड का क्या होता है? बोल्ड का टिमिड होता है। अब बोल्ड मीन्स होता क्या है? बोल्ड कहते नहीं, वो बहुत साहसी है, बहुत बोल्ड है, साहसी, बहुत साहसी है, डरता नहीं है, साहसी है भाई। और फिर उसके कहते हैं टिमिड। टिमिड मीन्स क्या होता है? डरपोक होता है, डर गया, डरपोक होता है। तो ये चीज़ हो जाएगा साहसी, बोल्ड साहसी हो गया, ब्रेव हो गया। नेक्स्ट में देखिए B O double R O W, borrow और लैंड, ये क्या हो जाएगा? बोरो का अपोजिट क्या होता है? लैंड होता है। बोरो का मीन्स होता क्या है? जैसे कहते नहीं मुझे पैसा दे दो, उधार लेना को कहते हैं बोरो, मतलब मांगना, उधार, उधार क्या करना, उधार लेना। और इसका लैंड का क्या हो जाता है? लैंड का कहते हैं उधार देना, उधार देना। अगर यहाँ पे उधार लेना, उसका उल्टा उधार देना। नेक्स्ट पे ये देखिए बॉटम, बॉटम मीन्स एकदम नीचे, टॉप मीन्स एकदम ऊपर। ये देखिए बोस्टफुल और मोडेस्ट। नेक्स्ट में ब्राइट का डल, डल मीन्स एकदम नीचे, डल हो जाना। कहते नहीं बहुत ब्राइट लग रहा है, कहते हैं बहुत डल हो गया, एकदम कलर डल हो गया। ब्रेवरी, ब्रेवरी का उल्टा क्या हो जाएगा? कावार्डिस। ब्रॉड का क्या हो जाएगा? नैरो। ब्रॉड मीन्स एकदम, नैरो मीन्स एकदम सिकुड़ा हुआ और ब्रॉड मीन्स एकदम फैला हुआ। कहते नहीं बहुत ब्रॉड है और बहुत नैरो है, तो ऐसे बोला जाता है। बेनेडिक्शन, बेनेडिक्शन का मेलडिक्शन, ये सब इंपॉर्टेंट है। बोल्ड, टिमिड, ये सब हो गया। फिर उसके बाद बेनिफिशियल, बेनिफिशियल का मतलब बेनिफिट होना और हार्मफुल का नुकसान होना। बाउ और स्टर्न, बाई और बाई का मीन्स खरीदना, बाई मीन्स मतलब बेचना, सेल, सेल मीन्स बेचना, बाई मीन्स खरीदना, बाई मीन्स खरीदना। केयर, केयर का क्या हो जाएगा? निगलेक्ट करना। चीप सस्ता, डियर और एक्सपेंसिव मीन्स महंगा। नेक्स्ट देखिए आर्टिफिशियल का नेचुरल हो जाएगा। अराइव का डिपार्चर, आर्ग्यू का ये देखिए, हाँ ये भी इंपॉर्टेंट है, थर्ड वाला देखिए आर्ग्यू। तो ये आर्ग्यू का देख लीजिए, आर्ग्यू का एग्री होता है, आल का नन मैंने बता ही दिया था। ये देखिए आमेच्योर का प्रोफेशनल होता है, आमेच्योर का पूछता है तो प्रोफेशनल लगाएंगे। एलाइव का क्या हो जाएगा? डेड हो जाएगा, ये भी बता ही दिया। नेक्स्ट में एडवांटेज का क्या हो जाएगा? एलिमेंट्री हो जाएगा। एडवांस का, एडवांस का एलिमेंट्री, एडल्ट का क्या हो जाएगा? चाइल्ड हो जाएगा। नेक्स्ट में देखिए एंसेस्टर का क्या हो जाएगा? डिसेंडेंट हो जाएगा। एंजल का डेविल हो जाएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। बॉय का क्या हो जाएगा? गर्ल हो जाएगा।
नेक्स्ट में देखिए बिल्ड का डिस्ट्रॉय हो जाएगा, बिल्ड मीन्स बनाना, डिस्ट्रॉय मीन्स नष्ट करना। बाई का ये देखिए बाई मीन्स खरीदना, सेल माने बेचना। बोरो लैंड ये सब मैंने बता ही दिया। Blunt, sharp, bitter, bottom, top, buy, selling. Catch means ये देखिए कैच करना, मिस कर देना। सेलिंग का फ्लोर, केयरफुल का केयरलेस होता है। तो ये सब देख लीजिए। काल्म का कहते नहीं है काम बहुत एकदम शांत है। एक्साइटेड, एक्साइटेड है एकदम। क्लोज का ओपन हो जाएगा। कोल्ड का हॉट हो जाएगा। ये सब इंपॉर्टेंट है। क्लियर का क्लाउडी हो जाएगा, कहते नहीं एकदम बादल क्लियर है, एकदम साफ दिखाई दे रहा है, कहते हैं एकदम क्लाउडी है, एकदम बादल है। चाइल्ड का एडल्ट हो जाएगा। नेक्स्ट में सर्टेनली, सर्टेनली का क्या हो जाएगा, प्रोबेबली हो जाएगा। कैलोस का क्या हो जाएगा, सेंसिटिव हो जाएगा। कैलोस का क्या होता है, कैलोस का मीन्स होता है कठोर होता है, कठोर, कठोर का क्या हो जाएगा, एकदम सेंसिटिव, एकदम normal. Next die, die means मरना, लाइव मीन्स जीना। ये देख लीजिए डिक्टोरी, डिक्टोरशिप हो जाएगा। डिक्टोरशिप का रिपब्लिक हो जाता है। डिक्टोरशिप मीन्स क्या होता है, कहते नहीं है उसके घर में डिक्टोरशिप चलता है, डिक्टे डिक्टोरशिप चलता है मतलब तानाशाही चलता है, तानाशाही चलता है, तो ऐसे बोला जाता है, तानाशाही डिक्टोरशिप चलता है, उसका रिपब्लिक हो जाएगा। नेक्स्ट में देख लीजिए डेंटी हो जाएगा। डेंटी का क्या हो जाएगा, क्लेमसी हो जाएगा। डेंटी का मीन्स क्या होता है, डेंटी मीन्स होता है सुंदर होता है, सुंदर, सुंदर होता है, तो सुंदर, सुंदर होता है, सुंदर का क्लेमसी हो जाएगा, असुंदर। फिर उसके बाद ये देख लीजिए डिस, डिस्पिरेट, डिस्पिरेट का होपफुल हो जाएगा। डिस्पिरेट का मीन्स क्या होता है, निराश, मायूस, निराश हो जाता है, निराश, निराश हो जाता है या फिर मायूस बोल सकते हैं इसका। और इसका उल्टा क्या हो जाएगा, होपफुल हो जाएगा। नेक्स्ट में डिवाइड का, डिवाइड मीन्स डिवाइड बांटना हो जाएगा। यूनाइट मीन्स जोड़ना हो जाएगा। डोमेस्टिक और फॉरेन हो जाएगा। नेक्स्ट में डिस्टेंट और नियर, नियर मीन्स पास में, डिस्टेंस मीन्स दूर। डिफरेंट का क्या हो जाएगा, एलाइक, एलाइक हो जाएगा। नेक्स्ट में देखिए ड्रामा, ड्रामा का क्या हो जाएगा, कॉमेडी हो जाएगा। डल का क्या हो जाएगा, इंटरेस्टिंग हो जाएगा। इमिग्रेशन, इमिग्रेशन और आई माइग्रेशन, इमिग्रेशन मीन्स जाना, आई मीन्स आना, इमिग्रेशन। इम्पटी के खाली, फुल मीन्स पूरा फुल रहना। नेक्स्ट में ड्रामा, कॉमेडी ये सब हो गया। ईगर, ईगर के क्या हो जाएगा, एपैथेटिक। एवरीथिंग, एवरीथिंग मतलब सभी चीज़, नथिंग कुछ भी नहीं। इवनिंग के शाम, मॉर्निंग सुबह। इवन, इवन के मीन्स सम, सम संख्या, ऑड मीन्स असम संख्या। नेक्स्ट में एक्सक्लूड, इंक्लूड हो जाएगा। एक्सपेंसिव का ज़्यादा महँगा, चीप सस्ता। एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट करना, इंपोर्ट करना, आना। एग्जिट मीन्स, एग्जिट मीन्स निकलना, एंट्रेंस मीन्स अंदर आना।
नेक्स्ट ये देखिए फोरग्राउंड, फोरग्राउंड और बैकग्राउंड। फोरग्राउंड मीन्स जो सामने दिखे, बैकग्राउंड मीन्स जो पीछे रहे। फॉर अगेंस्ट, फॉर रहे अगेंस्ट। फॉरबिड अलाउ। फ्लिपेंट, ये देखिए फ्लिपेंट सोम्बर। फ्लैट, फ्लैट और हिली एरिया जो होते हैं। फ्यूचर, फ्यूचर जो चल रहा है और पास्ट जो आने वाला है। फ्रीक्वेंट ओकेजनली। फनी का क्या हो जाएगा? सीरियस, एकदम फनी रहो और एकदम सीरियस हो जाओ। फ्री डिपेंडेंट, फ्री कहते हैं ना, ये वो फ्री है और वो डिपेंडेंट किसी पे आश्रित है। फ्रेंड एनिमी, फ्रेंड दोस्त जो होते हैं, एनिमी जो शत्रु होते हैं, तो फ्रेंड का उल्टा एनिमी। गेटी मिश्री। गिव, गिव मीन्स देना, टेक मीन्स लेना। गेस्ट और होस्ट, गेस्ट का क्या होता है ये भी, ये भी देखिए पूछ लिया गया, गेस्ट और होस्ट पूछ लिया गया। तो गेस्ट मीन्स क्या होता है? मेहमान। जैसे कहते नहीं है क्रिकेट जब खेलने जाते हैं दूसरे देश में तो वो क्या होते हैं? मेहमान होते हैं। और जो होस्ट हो, जो होस्ट करता है, ये मेहमान, गेस्ट मीन्स मेहमान और होस्ट मीन्स क्या होता है? होस्ट जो मेज़बान टीम होती है, वो जो मेज़बान जो अपने घर बुलाती है, होस्ट। जैसे हम लोग के सिर में जू रह, जू रहते हैं तो जू जो रहते हैं वो क्या होते हैं? वो गेस्ट होते हैं और हम लोग का सिर क्या हो जाता है? होस्ट हो जाता है। उसी प्रकार का। गिल्टी, गिल्टी का इनोसेंट हो जाएगा। जेंटल का क्या हो जाएगा? वायलेंट हो जाएगा। जेंटल मीन्स क्या होता है? जेंटल मीन्स होता है एकदम सज्जन, एकदम कोमल, एकदम शांत स्वभाव का। और वायलेंट मीन्स, वायलेंट जानते हैं कि वायलेंट कहते नहीं मैं बहुत वायलेंट हो जाऊंगा, गुस्सा जाऊंगा। जेंटलमैन, जेंटलमैन का एकदम अपोजिट लेडी। ये देख लीजिए जनरल का पर्टिकुलर हो जाएगा। नेक्स्ट में ये देखिए ग्रो अप का चाइल्ड हो जाएगा। गुड का क्या? बैड हो जाएगा। नेक्स्ट में देखिए गेंट का क्या हो जाएगा? टिनी हो जाएगा। गेंट का क्या हो जाएगा? टिनी हो जाएगा। और हैवी का क्या हो जाएगा? लाइट हो जाएगा। हेवन का क्या हो जाएगा? हेल हो जाएगा। हेवन मीन्स स्वर्ग हो जाएगा, हेल मीन्स नरक हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए होपफुल और क्या दिया गया है? डिस्पिरेट दिया गया। होपफुल और डिस्पिरेट हो जाएगा। हेट का क्या हो जाएगा? लव हो जाएगा। हार्वेस्ट का क्या हो जाएगा? प्लांट हो जाएगा। हैंडसम का क्या हो जाएगा? अगली हो जाएगा। कहते हैं ना बहुत हैंडसम लग रहे हो, बहुत अगली, बहुत बुरा लग रहे हो। नेक्स्ट में हैप्पी का सैड हो जाएगा, हाई का लो हो जाएगा, हियर का दियर हो जाएगा। ये देखिए ये इंटेंशनल और एसीडेंटल, ये भी इंपॉर्टेंट है। कहते हैं इंटेंशनल बहुत ज़्यादा वो इंटेंशनल है। इंटेंशनल का क्या होता है? जानबूझकर किया गया कोई, जैसे कोई चीज़ जानबूझकर कर रहे हैं तो वो क्या है? इंटेंशनल है। और ये देखिए इंटेंशनल और उसका एसीडेंटल हो जाता है। इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंट है वो सिली है, सिली का क्या हो जाता है? वो ना समझ है।
इनसाइड के आउटसाइड हो जाता है। नेक्स्ट में देखिए इग्नोर, इग्नोर करना और नोटिस करना। इंक्रीज के क्या हो जाएगा, बढ़ना और रिड्यूस कम हो जाना। नेक्स्ट में देखिए इंटरप्ट, इंटरप्ट कोई चीज़ कर देना, किसी को कंटिन्यू करना, किसी को रोक देना, मतलब इंटरप्ट कर देना, बीच में रोक देना और इसको लगातार कंटिन्यू हो जाएगा। इंसल्ट के क्या हो जाएगा, कंप्लीमेंट हो जाएगा। हेल्दी, इल का ill, I double L, ill means बीमार होना, हेल्दी स्वस्थ रहना, इग्नोर का नोटिस हो जाएगा। इम्पोर्ट एक्सपोर्ट हो जाएगा। ये देखिए लिए लूजर का विनर हो जाएगा। लूजर मीन्स कोई चीज़ हार जाना, विनर मीन्स जीत जाना। लोअर मीन्स नीचे, हायर मीन्स ऊपर। मैरी और डाइवर्स, मैरी शादी और डाइवर्स कर देना। मेंड और break, midnight noon, melt, melt मतलब पिघल जाना, फ्रीज मीन्स जम जाना। और negative affirmative, native foreigner, nasty nice, narrow broad, happy wasteful, humble proud, ये इंपॉर्टेंट है, हम्बल प्राउड, इंपॉर्टेंट ट्राइबल, ये भी इंपॉर्टेंट है। Safe unsafe, secure insecure, intentional accidental, brighten fade, broad narrow, limited boundless, war peace, permanent temporary. ये देखिए प्लेंटीफुल, प्लेंटीफुल का क्या होगा, scarce, plural singular, guilty innocent. और फिर उसके बाद जिप अनजिप हो जाएगा, एक्सटीरियर इंटीरियर हो जाएगा, एक्सटर्नल बाहर, इंटरनल अंदर, जस्टिस इनजस्टिस। जस्टिस मीन्स क्या होता है, जस्टिस मीन्स मैंने बताया था यार, जस्टिस आप देख लीजिएगा, जस्टिस के जस्टिस हो जाएगा और इनजस्टिस हो जाएगा। जस्टिस मीन्स क्या होता है यार, कहते नहीं है वो जस्टिस कर दिया, इनजस्टिस, इनजस्टिस का क्या हो जाता है, इनजस्टिस और जस्टिस और इनजस्टिस। जस्टिस मीन्स दंड देना, सजा देना, जस्टिस कर देना। ये देखिए जस्टिस का क्या हो जाएगा, इनजस्टिस हो जाएगा। और ये देखिए एडजॉइन, एडजॉइंट का क्या हो जाएगा, सेपरेटेड हो जाएगा। सेपरेट मीन्स अलग कर देना, जोड़ देना। ऐड कहीं पे लग गया ना तो उसका मतलब जोड़ना। ब्रिटल के क्या हो जाएगा, टफ हो जाएगा। ब्लाइंड, बाइंड के क्या हो जाएगा, बाइंड कर देना और रिलीज कर देना, बांध देना, छोड़ देना। ये देखिए बॉय, बॉयस्टीरस, बॉयस्टीरस के मीन्स क्या हो जाएगा, प्लेसिड हो जाएगा, बॉयस्टीरस, इसको काट दीजिए। नेक्स्ट में चलिए, ये देखिए चेस्ट, ये देखिए क्या लिखा है, चेस्टाइस और चीयर। चेस्टाइस मीन्स होता क्या है यार, चेस्टाइस मीन्स जैसे कहते हैं ना दंड दिया दिया, उसको दंड देना बोलते हैं, सजा देना किसी को, चीयर्स। नेक्स्ट ये देख लीजिए कंट्रेरी, कंट्रेरी का सिमिलर, कनिंग नेइव हो जाएगा। फिर उसके बाद फ्रोसियस, जेंटल, ये सब आप हटा सकते हैं। कंप्रेस, हाँ कंप्रेस का देख लीजिए, एक्सपेंड, कंप्रेस कर देना किसी चीज़ को, किसी चीज़ को एक्सपेंड फैला देना।
ये देखिए ट्रू का क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। एंट्रेंस के क्या हो जाएगा, अंदर आना, इजिक्ट बाहर जाना। नाइट के क्या हो जाएगा, डे हो जाएगा। डेड का क्या हो जाएगा, एलाइव हो जाएगा। फिर उसके बाद पास का क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। तो इतना हम लोग देख लिए। चलिए कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कर लेते हैं, उसमें भी मज़ा आएगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप अच्छे से देखिए और सभी को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऑप्शन सही करने की कोशिश करिए। तो चलिए देखते हैं और अच्छे से देखिए। वीडियो को अभी लाइक नहीं किया है ना तो लाइक करिए भाई। वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं तो फिर कोई मतलब नहीं है यहाँ से पढ़ने का, क्योंकि यहाँ पे दो चीज़ है फॉलो, फ्री में सब चीज़ें एकदम प्रोवाइड की जा रही हैं, physics, chemistry, biology, nursing aptitude. तो लाइक और अगर समझ में आ रही वीडियो तो शेयर भी करने हैं भाई। दो चीज़, लाइक एंड शेयर। अगर चाहते हैं कोई चीज़ अच्छी मिले तो ये दो चीज़ें कंपलसरी है, कहीं से भी तैयारी करें तो ये चीज़, ये चीज़ होनी चाहिए। तो चलिए आप लोग अच्छे से क्वेश्चन को देखिए और ऑप्शन सही करने की कोशिश करिए। देखिए दी एंटोनिम्स, आपको विलोम शब्द बताना है, अपोजिट शब्द बताने हैं किसके, एक्सेप्ट के। एक्सेप्ट का मीन्स क्या होता है, एक्सेप्ट मतलब एक्सेप्ट करना, एक्सेप्ट का स्वीकार करना, रिजेक्ट मीन्स उसको अस्वीकार करना। तो फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपको एलाइव का बताना है। एलाइव का तो मैंने बता ही दिया था, एलाइव का walk, river, god, dead, option number D आप करेक्ट लगाएंगे। नेक्स्ट देखिए एंटोनिम्स बताना है एक्टिव। एक्टिव का किसका लगाएंगे, एक्टिव का क्या लगाएंगे, इनएक्टिव। एक्टिव का अगर पैसिव होता ना तब भी सही हो जाता, लेकिन पैसिव है नहीं, और पैसिव का मतलब ही इनएक्टिव होता है, तो आप ऑप्शन नंबर फर्स्ट लगा देंगे। नेक्स्ट में देखिए the antonyms of bad. Bad का क्या लगाएंगे, टफ लगाएंगे। बैड मीन्स बुरा, गुड माने अच्छा, तो आप बी ऑप्शन लगाइए ना, एकदम अच्छा है। नेक्स्ट में देखिए antonyms of catch. Catch means किसी को कैच करने ला, तो कैच का क्या होता है, ड्रॉप, गिरा देना, तो आप ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आप लगा देंगे, ड्रॉप कर देंगे। नेक्स्ट में the antonyms of enjoy. Enjoy करना है, एंजॉय का क्या हो जाएगा, हाक हो जाएगा, फेवरेट हो जाएगा, लाइक और हेट। एंजॉय का क्या हो जाएगा, लाइक की हेट, हेट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप लगाएंगे एंजॉय का। नेक्स्ट में देखिए the antonyms of easy. Easy का क्या हो जाएगा, डिफिकल्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन लगाएंगे आप, डी ऑप्शन लगाइए। नेक्स्ट चलेंगे, नेक्स्ट चलेंगे the antonyms of happy. Happy का क्या हो जाएगा, सैड हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन ही लगाएंगे, कौन सा ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन लग जाएगा। नेक्स्ट फिर जाएंगे, नेक्स्ट देखिए the antonyms of heat. Heat means गर्म, तो उसका गर्म का उल्टा क्या हो जाएगा भाई, गर्म का उल्टा क्या हो जाएगा, ठंड हो जाएगा, तो ये ऑप्शन नंबर आप सी लगा देंगे। नेक्स्ट का देखिए the antonyms of great. Great का क्या हो जाएगा, महान। अब स्मॉल, ऑर्डिनरी, बिग, काइंड क्या हो जाएगा, तो ग्रेट का महान होता है तो ऑर्डिनरी एकदम सिंपल हो जाएगा, तो बी ऑप्शन आप लगाएंगे। नेक्स्ट में देखिए the antonyms of light. Light उजाला है तो डार्क लगा दीजिए, ऑप्शन नंबर बी आप लगा देंगे। नेक्स्ट देखिए the antonyms of new. New means नया, ओल्ड मीन्स पुराना, तो कौन सा ऑप्शन लगाएंगे, फर्स्ट ऑप्शन लगा देंगे। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे भाई, यही सब question. The antonyms of solitary. Solitary का मतलब होता है अकेला, एक अकेला, और अकेला जहाँ रहेंगे, और क्राउडेड, क्राउडेड मीन्स वहाँ बहुत लोग हैं, भीड़ है एकदम, तो ऑप्शन सी नंबर लगा देंगे। The antonyms of native, native के क्या होता है? इंडिजिनस, एंडेमिक, एलाइड या इनबॉर्न। नेटिव मीन्स जहाँ वो पैदा हुआ होता है, जहाँ रहना, और एलाइड मीन्स अलग हो जाता है, तो सी ऑप्शन आप लगा देंगे, एलाइड कर देंगे, संबंध हो जाएगा, संबंध। नेक्स्ट में देखिए the antonyms of modern, modern means कहते नहीं बहुत मॉडर्न है, एकदम नया है, तो एकदम आप एंशियंट एकदम पुराना लगा दीजिए। ये रिसेंट कर देंगे तो मॉडर्न नहीं हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, अपडेट भी हो जाएगा, लेकिन एंशियंट मीन्स पुराना होता है। नेक्स्ट में the antonyms of obedient, obedient का क्या लगाएंगे? ओबीडियंट मीन्स पहले यही चीज़, अगर विलोम शब्द पूछा जाए, समानार्थक शब्द पूछा जाए, तो सबसे पहले आपको इसकी मीनिंग अगर पता रहेगा ना, तो ये ऑप्शन एकदम एग्जैक्ट आप करेक्ट कर पाएंगे। तो कहते नहीं वो, वो बहुत ओबीडेंट है, जैसे मेरे भैया का लड़का है वो ओबीडेंट है, तो ओबीडेंट मीन्स क्या है? आज्ञाकारी है, आज्ञा पालन, जो कहोगे वो कर देता है, तो उसका क्या हो जाएगा? ओबीडेंट का आज्ञाकारी, काम, कोरियस, क्लीवर, अनरुली, तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अनरूली, अनरूली है, अनरूली मतलब अनियंत्रित हो जाना, बात ना मानना, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। The antonyms of ruthless, ये देखिए अब रूथलेस का पता होना चाहिए कि रूथलेस मीन्स होता क्या है, अगर नहीं पता रहेगा तो नहीं लगा पाओगे, अगर पता रहेगा तो लगा ले जाओगे। रूथलेस का क्या हो जाएगा बताइए? रूथलेस, रूथलेस का मतलब कहते नहीं क्रूर है एकदम, तो क्रूर का क्या हो जाएगा? मजेस्टिक, पिटी, मर्सीफुल या ग्रीफ हो जाएगा, तो इसका मर्सीफुल हो जाएगा, क्रूर नहीं, एकदम मर्सीफुल होना चाहिए, शांत स्वभाव का होना चाहिए, तो एकदम सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। The antonyms of a इंडगल, ये देखिए क्या लिखा गया है, इंडलेज। इंडलेज का क्या हो जाएगा? इंडलेज का पहले आपको पता होना चाहिए, इंडलेज का क्या होता है, कहते नहीं है एकदम लिप्त हो गया किसी चीज़ में, इतना पढ़ रहा है वो लड़का ना, एकदम उसमें लिप्त हो गया है, तो अब लिप्त होना का क्या हो जाएगा? ये देखिए सेटिएट एब्स, हाँ ये हो जाएगा, एब एबिस्टन हो जाएगा। एबिस्टन का क्या मतलब, वो अलग हो गया, पहले लिप्त हुआ था अब अलग हो गया। नेक्स्ट में ये देखिए the antonyms of loyal, loyal के हिंदी क्या होती है? पहले तो यही चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट क्या हो जाती है, पहले हिंदी अगर पता रहेगा तो तुरंत आप लगा लेंगे। हिंदी का क्या होता है, वफादार कहते नहीं कि वो बहुत लॉयल है, किसी के प्रति वो बहुत वफादार है, लॉयल है एकदम, तो लॉयल का क्या हो जाता है, ये देखिए री रिबली रिबलस, यही ही करेक्ट हो जाएगा, रिबलस ही ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। रिबलस मीन्स क्या होते हैं, कहते हैं बागी हो गया, ये किसी के प्रति क्या था, लॉयल था, वफादार था, लेकिन ये क्या हो गया, ये बागी हो गया, बागी किसी को तरफ बागी हो गया। कहते नहीं यार मेरा वो दोस्त तो बहुत अच्छा था, मेरे प्रति एकदम लॉयल था, जो कहते थे वो मानता था, लेकिन अब वो बागी हो गया है, कुछ भी नहीं सुनता है। नेक्स्ट में दी एंटोनिम्स ऑफ ट्रिवा, ये देखिए ट्राइबल, ट्राइबल की हिंदी क्या होती है, ट्राइबल, ट्राइबल, ट्राइबल को होती है भयानक, डरावना, किसी चीज़ को, किसी को डराना या भयानक, तो उसका क्या हो जाएगा, डिलाइटफुल, ये देखिए डिलाइटफुल हो जाएगा। डिलाइटफुल का क्या होता है, कुछ नहीं, डरा ही नहीं रहा, एकदम आनंदमय है, एकदम कुछ नहीं।
नेक्स्ट में देखिए दी एंटोनिम्स ऑफ कॉन्फेस, हाँ ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा गया है। कॉन्फेस, कॉन्फेस मीन्स होता क्या है भाई, कहते नहीं है कि कबूलनामा कराया जाता है, कबूल, कबूल करना क्या होता है, कबूल करना, कॉन्फेस करना, कबूल करना। अब इसका क्या करेंगे, कबूल करने का डिनाई कर दीजिए, मतलब मना कर देना। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट, अगर कबूल कबूल बोलते नहीं हैं, मुस्लिम के शादियों में होता है भाई कबूल, कबूल करा जाता। अगर डिनाई कर दिया कहीं पे लड़का लड़की ना, तो शादी नहीं होगी। दी एंटोनिम्स ऑफ अप्रोप्रिएट, ये देखिए अप्रोप्रिएट मीन्स क्या होता है, ये, ये भी पता होना चाहिए। अप्रोप्रिएट, अप्रोप्रिएट मीन्स कहते नहीं वो अप्रोप्रिएट है, एकदम जहाँ पे चीज़ें रखी गई हैं वो एकदम अप्रोप्रिएट जगह, उपयुक्त जगह है, ठीक जगह उसके लिए। तो उसका अपोजिट क्या हो जाएगा, उसका अन, हाँ ये हो जाएगा अनसुटेबल है, वो सही जगह नहीं रखी गई है, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एंटोनिम्स ऑफ जुडिशियस, हाँ ये देखिए जुडिशियस, जुडिशियस के क्या होती है, कहते हैं नहीं जुडिशियस की हिंदी जो होती है उचित होती है, कहते नहीं उचित है, वो चीज़ क्या है उचित है, तो जुडिशियस उचित, उचित बोलिए, प्रत्यक्ष बोलिए। अब उसका आप बोलिए क्या है, ये अनइक्वल नहीं हो जाएगा, अन ये भी नहीं होगा, इम्प्योर ये भी नहीं होगा, तो जुडिशियस का हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर डी, इनडिस्क्रीट हो जाएगा। इनडिस्क्रीट का क्या होता है, अप्रत्यक्ष रूप, मतलब जो दिखे ना। नेक्स्ट में देखिए the antonyms of spread, spread means फैलना हो जाएगा, एजिटेट, डिफ्यूज, फास्ट, कैंसिल। हाँ ये देखिए कैंसिल मतलब छिप जाना, स्प्रेड मीन्स फैल जाना, कैंसिल्ड हो जाना, तो ये ऑप्शन ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट में देखिए the antonyms of ancestor, ancestor का देखिए क्या हो जाएगा। एंसेस्टर क्या क्या होता है, एंसेस्टर मीन्स होता है पूर्वज, जो हमारे पूर्वज थे पहले, जो बाबा वाबा थे वो पूर्वज थे मेरे। अब पूर्वज का क्या हो जाएगा, सपोर्टर हो जाएगा, डिसिप्लिन हो जाएगा, फॉलोअर्स हो जाएगा, या डिसेंडेंट हो जाएगा, यही वाला करेक्ट हो जाएगा, वो डिसेंडेंट हो जाएगा। डिसेंट मीन्स वंशज, जो अभी हाई प्रेजेंट टाइम पे, जैसे चाइल्ड, वह संतान जो होते हैं, बच्चे जो होते हैं चाइल्ड, वो, तो ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए the antonyms of universal, the ये देखिए antonyms, antonym of universal, universal का क्या होता है, यूनिवर्सल कहते हैं ना विश्वव्यापी है, पूरा संसार वही है, विश्वव्यापी है। तो विश्वव्यापी का ग्लोबल ये भी तो विश्वव्यापी है, मिनिचुअर ये भी रीजनल कर दीजिए, ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा। रीजनल का क्या होता है, एक क्षेत्र को किसी रीजन बोला जाता है, कहते नहीं वो एक रीजन है, रीजन एरिया, तो एक पर्टिकुलर को कहते हैं, ये तो यूनिवर्सल है ना, पूरा ग्लोबली है, पूरा संसार है। नेक्स्ट में देखिए दी एंटोनिम्स ऑफ मिटिगेट, अब ये भी इसको पत, पहले पता होना चाहिए कि मिटिगेट की हिंदी क्या होती है। तो मिटिगेट का मतलब क्या होता है, कहते नहीं कि कम कर दो भाई, कम करना, कम करना, कम करना को क्या बोलते हैं, मिटिगेट, कम करना या घटा दो, कहते नहीं घटा दो भाई, घटा दो, इतना मैं नहीं ले पा जा, ले जा पाऊँगा, मिटिगेट कर दो। अब उसका उल्टा क्या हो जाएगा, एक उसको उल्टा हो जाएगा काम करना, कम करना, घटाना। अब उसको कहते हैं एग्री, एग्री ये हो जाएगा, कौन सा सही हो जाएगा, यही एग्रेवेट सही हो जाएगा, एग्रेवेट।
तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। Next the antonyms of eclipse, कहते नहीं इक्लिप्स संसार में जो दिखाई देती है, इक्लिप्स ग्रहण जो लगता है सूर्य में जो लगता नहीं ग्रहण, तो वही चीज़। अब उसका कहते हैं ग्रहण तो एक छोटी जगह लगती है ना, ना कि, तो उसका साइन कर दिए, इनलार्ज बड़ा कर दीजिए, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए the antonyms of vital, vital की, वाइटल का मीन्स क्या होता है, वाइटल, वाइटल क्या होता है, महत्वपूर्ण होता है। वाइटल कोई चीज़ महत्वपूर्ण है कहते नहीं, मेरे लिए वो बहुत वाइटल है, एकदम एकदम दिल के करीब है, वाइटल है, महत्वपूर्ण है, आवश्यक है एकदम। और उसका क्रूशियल है, क्रूशियल तो इसी का हो जाएगा, इम अनइम्पॉर्टेंट मतलब महत्वपूर्ण है ही नहीं, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो फिर इतने क्वेश्चन हम लोग कर लिए, थर्टी वन क्वेश्चन भी कर लिए और चीज़ें आपको शुरू में भी बता दिए, तो आपको चीज़ें अच्छी से समझ में आ गई होंगी। देखिए पहले हम लोग देखिए biology, physics, chemistry, nursing aptitude ये सब पूरा ख़त्म हो चुका है। आप जाके प्लेलिस्ट में वीडियो रिवाइज करिए। अब जो वीडियो कराई जा रही है ना, ऐसी वीडियो कराई जा रही है जहाँ से एग्जैक्ट क्वेश्चन आ जाए, और जो पहले से वीडियो कराई गई वो एकदम इतनी अच्छी वीडियो है, आप आपको क्या बताएं, क्यों बार बार कहते हैं कि वो लोग रिवाइज कर लीजिए। अगर वो रिवाइज कर लेंगे ना तो कहीं पे कोई क्वेश्चन ऐसा फंसेगा नहीं, जो मतलब कोई क्वेश्चन ऐसा आपको फंसेगा नहीं कि वो क्वेश्चन मिले ना कहीं। बुक, अगर आप कोई भी बुक से क्वेश्चन लगा रहे हैं, कहीं से आप ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, ऑफलाइन पढ़ रहे हैं, तो सभी क्वेश्चन करा दिए गए हैं, कोई क्वेश्चन बचा नहीं है physics, chemistry, biology, nursing aptitude में। तो आप जाके रिवाइज करें, इधर उधर भटके नहीं कि उधर भटकेंगे यहाँ जाएंगे तो यहाँ, अगर मेरे चैनल पे तैयारी कर रहे हैं, मान लीजिए मेरे चैनल को फॉलो कर रहे हैं आप और इधर उधर की वीडियो भी देख रहे हैं, तो मेरे चैनल पे जो पर्टिकुलर वीडियो पड़ी हुई है वो आपसे छूट जाएगा। तो और मान लीजिए वहीं से क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि हर वीडियो इंपॉर्टेंट है, और दूसरे चैनल पे आप जाके तैयारी कर रहे हैं, इस चैनल पे जितनी वीडियो आप पड़ी हुई है पहले आप वो देख लीजिए यार, फिर दूसरे चैनल पे जाइए, कोई दिक्कत नहीं, दूसरे चैनल पे जाएं, कहीं दूसरे ऑनलाइन पढ़ें, ऑफलाइन पढ़ें, लेकिन अगर मेरे चैनल के थ्रू आप तैयारी कर रहे हैं तो जितना बताया जा रहा है पुरानी वीडियो सब रिवाइज कर लीजिए, नई वीडियो जितनी कराई जा रही है कर लीजिए, नोट्स बना लीजिए, प्रॉपर उसको रिवाइज करते रहें, फिर टेस्ट बाद में ले लेंगे, टेस्ट दे देंगे आप लोग, एकदम आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। 150 के क्वेश्चन के ऊपर ही आप अटल बिहारी में सही कर देंगे, अच्छी रैंक आ जाएगी, चाहे जहाँ गवर्नमेंट कॉलेज से आप कर लेंगे, तो इतना हो जाएगा। लेकिन वही है, सिली मिस्टेक नहीं करना है, सभी वीडियो रिवाइज करना है, पेन और नोट लेके, एकदम कॉपी लेके, जो लगे कि मैं भूल जाऊंगा उसको नोट एकदम अच्छे से कर लेना है। तो आप करते रहिए, मैं तो करा ही रहा हूँ डेली वीडियो में सात बजे से लेके आठ बजे के मॉर्निंग में वीडियो मेरी अपलोड हो जाती है। डेली एक क्लास चलती है और शाम को चार बजे कोई क्लास आनी होती है तो आ जाएगी, नहीं एक वीडियो सफिशियंट है आपके लिए। सफिशियंट क्यों है? अगर आपको नहीं लगता सफिशियंट तो जाए ना प्लेलिस्ट में, वीडियो रिवाइज करें, सात सौ वीडियो है समथिंग में, सात सौ वीडियो प्लेलिस्ट में ऐड किया हूँ, जाइए रिवाइज करिए। अभी कल ही वीडियो अपलोड किया था कि कौन कौन सी वीडियो देखनी है, कल वाली वीडियो देखिए और अच्छे से तैयारी करें। Thank you.